हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Gyanendra और आप देख रहे हैं Tense का वीडियो नंबर टू, जिसमें हम टेंसेस को वन बाय वन डिस्कस करेंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट की। प्रेजेंट indefinite Tense आपको बताएगा रेगुलर एक्शंस के बारे में, मतलब जो काम अक्सर होता है, रेगुलरिटी के साथ नियमित रूप से होता है, उसके बारे में बताएगा। जैसे कि she studies regularly, मतलब वो नियमित रूप से अध्ययन करती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये जनरल एक्शन के बारे में भी बताएगा, मतलब जो, जो चीज़ सामान्य रूप से होती है उसके बारे में भी ये बताएगा। जैसे कि अर्थक्वेक्स स्ट्राइक जापान, भूकंप जापान में आते हैं, मतलब वहाँ के लिए एक ये सामान्य घटना है, वहाँ अक्सर ये होती है। हैबिट की बात करते हैं, किसी की आदत को बताने के लिए भी आप इस Tense का यूज़ करते हैं, जैसे कि I wash hands before meal, मैं भोजन से पहले हाथ धोता हूँ। किसी यूनिवर्सल ट्रुथ को बताने के लिए आप इसका यूज़ करेंगे, मतलब सार्वभौमिक सत्य, मतलब जो घटना पूरी तरीके से सच है उसे झुटलाया नहीं जा सकता। जैसे कि the earth revolves round the sun, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। और आप ऐसे भी कह सकते हैं the sun rises in the east, सूरज पूरब से निकलता है, तो ये भी एक यूनिवर्स, यूनिवर्सल ट्रुथ है, इसमें भी आप इस Tense का यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं ऑफिशियल डिक्लेरेशन की, मतलब कोई आधिकारिक घोषणा होती है तो उसको भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में बताया जाता है। और कई बार आप न्यूज़पेपर में भी देखते हैं कि कोई घटना पास्ट में हो चुकी है या फ्यूचर में होने वाली है, फिर भी न्यूज़पेपर की जो हेडलाइन होती है वो हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज़ की जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे हम देख लेते हैं, यहाँ पर सेंटेंस है आपके सामने, the prime minister attends the party meeting, prime minister party meeting attend करते हैं। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर, the finance minister leaves for China next week. आप ध्यान से देखिए, आप यहाँ नेक्स्ट वीक लगा हुआ है। सेंटेंस की हिंदी है कि जो वित्त मंत्री हैं वो अगले हफ्ते चाइना, चाइना जाएंगे, चाइना के लिए प्रस्थान करेंगे, चाइना जाएंगे। तो जाएंगे फ्यूचर Tense में आ रहा है, लेकिन फिर भी देखिए आप यहाँ पर यूज़ किया गया है प्रेजेंट इंडेफिनेट। तो इससे ये पता चलता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट किसी भी आधिकारिक डिक्लेरेशन के लिए, एक ऑफिशियल डिक्लेरेशन के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। आगे देखते हैं, सेंटेंस है आपके सामने, what you know about me. ये सेंटेंस रॉन्ग सेंटेंस है, एरर आपको दिख गया होगा। मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि जब कभी भी आप प्रेजेंट इंडेफिनिट का इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो आपको हेल्पिंग वर्ब यूज़ करना होगा, या तो आप डू लगाएंगे Subject से पहले या आप Subject से पहले डज लगाएंगे। लेकिन देखिए ये सेंटेंस इंटेरोगेटिव बनाया गया है, पर यहाँ पर आप ध्यान से देखिए डू या डज का प्रयोग नहीं किया गया।
और मैंने आपको बताया था कि डू और डज कब लगाया जाता है। तो देख लीजिए आप यहाँ पर ध्यान से कि यहाँ पर डू का यूज़ सब्जेक्ट से पहले करना चाहिए, जो कि नहीं किया गया। तो नेक्स्ट सेंटेंस में इस एरर को ठीक किया गया। आप ध्यान से देखिए, what do you know about me, तुम मेरे बारे में क्या जानते हो, ये सेंटेंस एकदम करेक्ट है। सेकेंड सेंटेंस को देखते हैं, I know where does she go daily, मैं जानता हूँ वो डेली कहाँ जाती है, लेकिन सेंटेंस रॉन्ग हो गया। क्यों रॉन्ग हो गया? क्योंकि ये सेंटेंस एक्चुअली इंटरोगेटिव नहीं है, पर फिर भी इसको ज़बरदस्ती इंटरोगेटिव बनाया गया है। सेंटेंस एक्चुअली जो रियल सेंटेंस था वो कुछ ऐसा था, I know मैं जानता हूँ वो रोज़ जहाँ जाती है, कहाँ नहीं जहाँ। तो वेयर के दो मतलब होते हैं, एक कहाँ और एक जहाँ। जब क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वेयर का मतलब होगा कहाँ, जब क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा तो वेयर का मतलब होगा जहाँ। तो यहाँ पर वो पहले ही बोल रहा है I know, मैं जानता हूँ। जब वो जानता है तो वो क्वेश्चन क्यों पूछेगा? तो इस तरीके से यहाँ पर जो ये डज लगाया गया है इससे सेंटेंस को इंटरोगेटिव बनाया गया है, जबकि ये सेंटेंस इंटरोगेटिव नहीं है, क्योंकि सामने वो क्या बोल रहा है, I know मैं जानता हूँ। तो सेंटेंस इंटरोगेटिव नहीं है, तो इंटरोगेटिव सेंटेंस जब नहीं होता तो आप उसमें से क्या हटा देंगे, हेल्पिंग वर्ब को हटा देंगे। सेंटेंस बनेगा I know where she goes daily. Now the sentence is correct. आगे देखते हैं, थर्ड सेंटेंस बोलता है the suggestion of teacher do not leave any impact on him. The suggestion of teacher, ये हमारा सब्जेक्ट है, मतलब अध्यापक की सलाह, अध्यापक का सुझाव, ये हमारा सब्जेक्ट है। अब ध्यान से देखिए आप, सब्जेक्ट इज सिंगुलर। जब सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी क्या होना चाहिए, वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए। लेकिन गलती क्या हुई, देखिए the suggestion of teacher do not leave, do not किसके लिए लगता है, जब सब्जेक्ट प्लूरल होता है। जब सब्जेक्ट प्लूरल होता है तब हम लगाते हैं do not. जब सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर होता है, मतलब आई वी यू को छोड़कर अगर सब्जेक्ट आया है और सिंगुलर है तो आप क्या लगाएंगे, डज नॉट लगाएंगे। तो यहाँ पर सब्जेक्ट सिंगुलर है, ध्यान से देखिए द सजेशन ऑफ टीचर, और यहाँ पर आपने do not यानी जो प्लूरल के साथ लगाते हैं वो आपने यहाँ लगा दिया, तो ये रॉन्ग हो गया। तो इसको करेक्ट कैसे करेंगे, करेक्ट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ do not की जगह आप लगा देंगे डज नॉट। क्या लगा देंगे, डज नॉट। तो सेंटेंस हो जाएगा the suggestion of teacher does not leave any impact on him. तो ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं फॉर एम्फेसिस, मतलब किसी चीज़ पर जोर डालने के लिए, किसी बात पर जोर डालने के लिए, जोर डालने के लिए भी हम यूज़ करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में हेल्पिंग वर्ब का। जैसे कि आपने देखा होगा, अ, अगर कोई बोले कि मेरे पास कार है और सामने वाला बोले नहीं तुम्हारे पास कार नहीं है, तो फिर जिसने बोला है कि मेरे पास कार है वो अपनी बात पे जोर डालने के लिए वापस बोलेगा नहीं मेरे पास कार है। तो हिंदी में तो, अ, आप नहीं बोल सकते किसी और तरीके से इसको, लेकिन इंग्लिश में अगर कोई बोलता है यू डोंट हैव कार, आप बोलते हो आई हैव कार, वो फिर से बोलता है यू डोंट हैव कार, तो आप बोलेंगे I do have a car. मतलब आप अपनी बात पे और ज़्यादा जोर डालने के लिए यूज़ करेंगे हेल्पिंग वर्ब का।
अगर ये सब्जेक्ट आई वी यू को छोड़कर आ रहा है तो आप लगाएंगे डज, पर ध्यान रहे सब्जेक्ट सिंगुलर होना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, ये था प्रेजेंट इंडेफिनेट, और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक दूसरे Tense के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।